आजाद राष्ट्र को सही दिशा देने के लिए हमारे लोगों ने जो प्रयास किए, उन्हीं प्रयासों का परिणाम है कि आज हम एक उन्नत और विकसित राष्ट्र के रूप में ख्याति प्राप्त कर चुके हैं। और इस राष्ट्र को सुरक्षित आगे बढ़ाने के लिए जिस संविधान की जरूरत थी, उसके निर्माता बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के योगदान को भुलाया नहीं जा सकता। बाबा साहेब अंबेडकर की 133वीं जयंती समारोह को संबोधित किया है वसुंधरा राजे सिंधिया ने। मोदसर क्षेत्रीय विधायक यूनुस खान ने यह बात कही। खान ने कहा कि देश संविधान से चलता है और जिस संविधान से देश चल रहा है उसका निर्माण बाबा साहेब ने किया। खान ने कहा कि बाबा साहेब ने हमें लोकतंत्र का महापर्व दिया और हर जाति, वर्ग, धर्म, समुदाय के लोगों को एक जैसा जीवन जीने का स्वतंत्र अधिकार दिया। खान ने कहा कि यह संविधान की ही ताकत है, एक नागरिक अपनी मत की ताकत से जनप्रतिनिधि का चुनाव करता है और वो जनसेवक हर नागरिक के अधिकारी को रक्षा करे। उन्होंने कहा कि संविधान में गरीब को, कमजोर को, पीड़ित को हर दृष्टि से सक्षम बनाने का मार्ग दिखाया है। खान ने कहा कि हम बाबा साहेब श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं और ये संकल्प लेते हैं कि पीड़ित की प्रताड़ना बंद हो, वंचित को अधिकार मिले और देश के हर नागरिक के साथ समानता का बर्ताव हो। उल्लेखनीय है, इस दौरान मौलासर कस्बे में एक विशाल रैली का आयोजन भी किया गया। खान ने आयोजन अध्यक्ष बजरंग मेघवाल और महेश कुमार सांखला, जिला अध्यक्ष अंबेडकर शिक्षक संघ डीडवाना कुचामन और आयोजन संस्था मेघवाल समाज विकास संस्था मौलासर का आभार ज्ञापित किया। इसके बाद खान डीडवाना में लाडनू रोड स्थित अंबेडकर सर्किल पहुंचे, जहां सैकड़ों समर्थकों के साथ प्रतिमा का माल्यार्पण कर नमन किया गया।